Hello everyone, welcome back to our new podcast and this podcast is so interesting कि आप पूरी वीडियो देखे बिना जाओगे नहीं। तो स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक से जो कि इतना इम्पोर्टेंट है हम सब के लिए आजकल, क्योंकि आप यूट्यूब तो यूज़ करते हो, इंस्टाग्राम भी यूज़ करते हो, स्टोरीज़ भी देखते हो, शॉर्ट्स भी देखते हो, रील्स भी देखते हो, so much of content these days. तो ये कहाँ से आता है? सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर। तो इसी टॉपिक से रिलेटेड जो हमारा आज का टॉपिक है वो है the importance of wedding videography. Photography की तो हम सब बात करते हैं, एक क्लिक किया और पोस्ट कर दिया, लेकिन this is the real time जब वीडियोस की इतनी डिमांड है, यूट्यूब पे भी, इंस्टाग्राम पे भी, टिकटॉक पे भी लोग यूज़ कर रहे हैं। बेसिकली कंटेंट हमारे यहाँ तो यूज़ नहीं कर रहे, टिकटॉक बैन है, लेकिन अदर वर्ल्ड में काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं टिकटॉक को। इसी तरह से एक Wedding, जब एक Wedding डे होता है, Wedding चल रही है, उसके बाद वो पूरा इवेंट हमारा ओवर हो जाता है, हम कितने लैक्स ऑफ रुपीज़ उस पर खर्च करते हैं। At the end of the day क्या बचता है हमारे पास? वो होती है हमारी memories, जो कि हमारी वीडियोस एंड फ़ोटोज़ के वे में हमारे पास रह जाती हैं। और फ़ोटो तो ठीक है, चलो एक ग्लिम्स है, वीडियो में रियल हम दिखते हैं। बेसिकली हमने क्या किया, हमारी हम क्या कर रहे हैं वहाँ पे, वो सब हम देख पाते हैं, वो भी जस्ट because of videos. और आजकल आप देख ही रहे हो कितना ट्रेंड है, आप किसी भी Wedding में चले जाओ, सबसे ज़्यादा लोग आपको रील बनाते हुए दिखेंगे, वीडियोस बनाते हुए दिखेंगे। और स्पेशल जो हमारे पास भी रिक्वायरमेंट आती है एज ए Wedding फोटोग्राफर, सबसे पहले लोग क्या पूछते हैं, कहते हैं कि आप रील बना के दोगे, कितनी रील बना के दोगे? कोई नहीं पूछता फोटोग्राफी कैसी होगी, कैसी नहीं होगी, कहाँ आप क्या करोगे, कुछ भी नहीं, सिर्फ रील्स, शॉर्ट्स, इसी के बारे में क्लाइंट आके हमसे पूछता है। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इस टॉपिक पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो बेसिक लेवल से और प्रो लेवल तक की जो भी सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगा इस Podcast में, क्योंकि why the wedding videography is so important these days. और आपको वो क्वालिटी वर्क, क्वालिटी कैप्चर कराना चाहिए wedding videography में। अगर आप फोटोग्राफी में भी कवर करते हो, लेकिन मुझे लगता है कि videography एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिस पे कि हम आगे इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। नंबर फर्स्ट जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है वो pre planning. As a photographer और एज ए क्लाइंट आपको सबसे पहले प्री प्लानिंग करनी होती है हमें, कि क्लाइंट से बात करनी पड़ती है कि उसकी क्या रिक्वायरमेंट है। आप Wedding फोटोग्राफी के लिए भी सेम आस्पेक्ट रहता है, बट videography में भी हमें प्री प्लानिंग के साथ चलना पड़ता है कि आपको किस तरह का कंटेंट चाहिए। Are you emotional person, wedding से रिलेटेड बेसिकली मैं बात कर रहा हूँ, आप इमोशनल हो या आप फ़नी मोमेंट्स ज़्यादा प्रेफर करते हो, क्लाइंट से हमें बात करके पूछना पड़ता है, या फिर आप और किसी तरह का कंटेंट चाहते हो या क्या नहीं चाहते हो, कौन सी प्रोफाइल आपकी अच्छी है जो आप चाहते हो कि हम शूट करें और क्या प्रोफाइल आपको नहीं चाहिए, या किस तरह के शॉट्स आपको नहीं चाहिए, क्लोजअप नहीं चाहिए, वाइड नहीं चाहिए। तो सब चीज़ें ये प्री प्लानिंग में आ जाती हैं। और स्क्रिप्ट तो आप खैर Wedding में क्या ही लिखोगे, क्योंकि स्क्रिप्ट तो बस ये है कि बेसिकली आप इवेंट का फ्लो क्या है बेसिकली आपकी नॉलेज में वो होना चाहिए। बाकी एंट्री कैसे होने वाली है ब्राइड ग्रूम की, वो सब चीज़ें अगर आपकी प्री प्लान है, स्क्रिप्टेड बेसिकली आप बोल सकते हो, पर आप एक्सप्रेशन को स्क्रिप्ट नहीं कर सकते बेसिकली, इमोशनल मोमेंट्स को स्क्रिप्ट नहीं कर सकते, जो अनएक्सपेक्टेड एक लॉफ होने वाली है, कोई हंसने वाला है, वो भी आप प्रिडिक्ट कर ही नहीं सकते। तो बहुत सारे एस्पेक्ट है प्री प्लानिंग में। क्लाइंट के साथ साथ आप अपनी टीम को क्या ब्रीफिंग दे रहे हो बेसिकली। जनरली मैं वेडिंग्स में जाता हूँ और आ, देखता हूँ कि लोग कैसे शूट कर रहे होते हैं बेसिकली अपनी wedding videography. जो वीडियोग्राफर्स होते हैं, सिनेमाटोग्राफर्स होते हैं, वो बेसिकली बहुत प्लान शूट कर रहे होते हैं, लेकिन कुछ अनएक्सपेक्टेड होता है वो तो कोई शूट ही नहीं करता, वो कुछ भी हो सकता है बेसिकली। आप आजकल यूट्यूब पे देख रहे हो कि क्या चीज़ वायरल होती है जो अनएक्सपेक्टेड है बेसिकली, जो नेचुरल है, वो प्लान वाली इतनी मतलब इतना लोग इंटरेस्ट से नहीं देखते बेसिकली, लेकिन एक जो अनएक्सपेक्टेड थिंग हो रही है बेसिकली आप उसको कैप्चर करो तो मुझे लगता है एक ज़्यादा रियलिस्टिक होता है वो। ऐसी एक एग्जांपल मैं दूंगा। अभी पीछे मैं एक एनिवर्सरी शूट कर रहा था, तो उसमें क्या हुआ कि कपल की एक रिंग मिसप्लेस हो गई। इतने में वीडियोग्राफर ने videography रोक दी, फोटोग्राफर ने भी रोक दी, वो दोनों चिंतित हो गए। मैंने कहा कि भाई आप क्यों रुक गए हो? कह रहे कि वो ना रिंग गुम हो गई है उनकी, तो हम इसलिए वेट कर रहे हैं। मैंने कहा यही तो मोमेंट है कैप्चर करने के लिए, रिंग तो मिल ही जानी है अभी दो चार पाँच मिनट में, दस मिनट में, इधर उधर होगी, कहीं गिर गई होगी तो। तो लेकिन जो वो एक्सप्रेशन है उनके रियल एक्सप्रेशन, वो आपको कभी life time, once in a life time expression है वो, वो नहीं मिलने वाले। तो उन उसी टाइम उन्होंने वो कैमरा ऑन करा और रिकॉर्डिंग स्टार्ट करी और एक बहुत ही अच्छा एक चंक हमें मिला वहाँ से, जो कि बाद में क्लाइंट ने देखा तो वो भी कहा कि अरे ये तो एक अलग ही हमने देखा है कि आपने ये सब भी कैप्चर किया था। तो कैप्चर द अनएक्सपेक्टेड मुझे लगता है वो ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि मुझे लगता है मैं हमेशा से एज ए वीडियोग्राफर मान लो कि मैं वही कैप्चर करना पसंद करता हूँ कि जो कोई कैप्चर ना कर रहा हो। जहाँ लोग कैप्चर कर रहे होते हैं मैं कभी भी वहाँ से कैप्चर करता ही नहीं हूँ, जहाँ ऑलरेडी लोग कैप्चर कर रहे हैं जिस एंगल से। I always find कि एक अलग कुछ अलग कैप्चर करे, बेशक कम हो वो कैप्चर, एक रेगुलर कैप्चर ना हो, एटलीस्ट कुछ यूनिक हो। Second is production.
In the wedding videography there is production means कि जब आप शूट पे होते हो तो उससे पहले आप सब कैमरास की सेटिंग इक्वल करा लें एटलीस्ट कि सब एक सेम पैटर्न में शूट करें basically in terms of quality. अगर आप एच डी पे कर रहे हो तो एच डी पे ही सब शूट करें, अगर आप फोर के पे कर रहे हो तो फोर के पे शूट करें। और एक और चीज़ आजकल हमें ध्यान में रखनी पड़ती है जब हम शूट कर रहे होते हैं तो एक सोशल मीडिया का एस्पेक्ट भी <clears throat> सोशल मीडिया का एस्पेक्ट भी हम ध्यान में रखते हैं, क्योंकि हमें आजकल जो रिक्वायरमेंट है बेसिकली हमें शॉर्ट्स भी बनानी पड़ती है, तो वो एंगल ऐसा होना चाहिए कि बेसिकली एक कैमरा में एटलीस्ट वो शॉर्ट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप शूट करो उसको थोड़ा सा वाइडर, ताकि आप उसको क्रॉप करके यूज़ कर सको। बेसिकली किसी भी चीज़ को आप एज ए शॉर्ट यूज़ कर सको अगर कुछ अच्छा मोमेंट आपने कैप्चर किया है तो। तो प्रोडक्शन में एक तो टीम को ब्रीफिंग करना और फिर क्लाइंट से भी, Wedding कपल से भी इंटरेक्ट करना उस टाइम पे कि जब वो कुछ भी कर रहे हैं तो दे कीप स्माइलिंग और इमोशन बहुत रियलिस्टिक रहें, पैनिक ना करें, तो क्योंकि वो फेस पे आपके दिखता है अदरवाइज़। तो वो सब प्रोडक्शन का पार्ट है, क्योंकि वो जो रियल टाइम में हो रहा है आप उसको रिवर्स नहीं कर सकते बेसिकली, ना ही आप दोबारा शूट कर सकते हो। तो जब आप शूट पे हो तो प्रेजेंस ऑफ माइंड से आप प्रोडक्शन को अच्छा क्वालिटी का करो, ताकि क्लाइंट भी कभी अपने लिए यूज़ करना चाहे उस कंटेंट को सोशल मीडिया के लिए तो वो कर सकता है बेसिकली। आजकल सबकी रिक्वायरमेंट ये होती ही है, हर एक का यूट्यूब पे चैनल है, इंस्टाग्राम पे चैनल है, तो they want कि हमें आप रॉ फुटेज दे दो और हम अपने आप ही अपना कंटेंट भी अपलोड करेंगे अपने चैनल पे। ये आजकल रिक्वायरमेंट होती है। For this we might charge extra amount of money, क्योंकि अगर हम आपको फुटेज पूरी देंगे तो फिर हम उसका एक्स्ट्रा अमाउंट भी चार्ज करते हैं बेसिकली। वो स्टार्टिंग में ही टर्म्स एंड कंडीशन सारी सेट हो जाती हैं। तो इसके बाद जो थर्ड हमारा uh, जो एस्पेक्ट है वो है पोस्ट प्रोडक्शन। देखो, पहले पोस्ट प्रोडक्शन बहुत सिम सिंपलर होती थी basically, cut to cut edit होता था। आजकल इतने सारे इफ़ेक्ट्स हैं, स्पेशल इफ़ेक्ट आप यूज़ करते हैं, साउंड, ऑडियो साउंड से आप प्ले करते हैं कुछ अच्छा कंटेंट क्रिएट करने के लिए। मतलब हर Wedding के बाद आप नेक्स्ट Wedding को नेक्स्ट लेवल तक ले जाने की कोशिश करते हैं आजकल जो क्रिएटिव पीपल है। जो हमारा पोस्ट प्रोडक्शन है उसमें अब एक और चीज़ ऐड हो गई है जो कि सोशल मीडिया का एस्पेक्ट है, वो भी हमें अब इंक्लूड करने करके चलना पड़ता है। उसमें टाइमर्स भी बढ़ जाते हैं उसमें वर्किंग के, क्योंकि आप एक और रिक्वायरमेंट आपको फुलफ़िल करनी है क्लाइंट की, या अपने लिए भी अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल है अपने लिए भी आप कंटेंट क्रिएट करोगे तो आपको भी टाइम और ज़्यादा चाहिए, और ज़्यादा रिसोर्सेज चाहिए, और ज़्यादा फुटेज चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट तो कि आप रियल फुटेज ज़्यादा से ज़्यादा शूट करो। जो हम पहले करते थे, मुझे लगता है हम बहुत लिमिटेड शूट करते थे, कट टू कट बेसिकली, जो अच्छा शॉट आ गया हम that's it. लेकिन अभी हमें थोड़ा सा प्रलॉन्ग शूट करना पड़ता है कि हम सोचते हैं कि थोड़ा pre roll and post roll, जो कि आपको पता होगा कि शूट से पहले और बाद का थोड़ा एक्स्ट्रा मटेरियल होना चाहिए ताकि आप उसको यूज़ कर सको अपने कंटेंट के लिए।
तो मुझे लगता है कि आपको wedding videography में इन्वेस्ट करना चाहिए अपनी Wedding में, क्योंकि ये बहुत आगे आने वाली जनरेशन जब आपकी वीडियो देखेंगे, अगर आप पे कर सकते हो कि तो आप क्यों ना एक अच्छा कंटेंट अपने लिए क्रिएट कराएँ, क्यों ना एक अच्छी क्वालिटी में बेसिकली अपने कंटेंट को प्रिजर्व करें जब आप पे कर सकते हैं। If you can't पे वो तो एक अलग बात है, लेकिन अगर कोई क्लाइंट पे कर सकता है जिसका वो भी अगर मतलब कम क्वालिटी में ले रहा है, तो मुझे लगता है कि वो बहुत एक समझदारी वाली बात नहीं है कि अगर आप कंटेंट क्रिएट कर सकते हो अच्छा अपने लिए, फ्यूचर जनरेशन आने वाली आपकी वीडियोस देखेंगी। अभी तो कितना वाइडर स्कोप हो गया है, आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को कितना ईजिली शेयर कर सकते हो सारी वीडियोस एंड जो भी आपकी Wedding Videos हैं या Wedding फ़ोटोज़ हैं ऑनलाइन कितनी ईजिली हो गया है। यूट्यूब पे आप डालो और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करो। इवन उससे भी ज़्यादा आप वाइडर ऑडियंस है अभी। कपल्स को लगता है कि everyone wants to get viral, आजकल सबको ही वायरल होना है बेसिकली। तो जब आपको वायरल होना है और कुछ अच्छा कंटेंट क्रिएट करना है तो मुझे लगता है आपको Wedding videography में इन्वेस्ट करना चाहिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आज के डिजिटल वर्ल्ड में। कैसे एक ट्रेडिशनल वीडियो से अभी कितना ज़्यादा एक अपग्रेड हो गया है, डिफरेंट टाइप ऑफ सिनेमेटोग्राफी होने लगी है, जो कि एक नॉर्मल videography से जो हम पहले देखते थे एक वीडियो टू टू आवर्स की वीडियो होती थी, अब कितना क्रिस्प करके उसको फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स में शो करते हैं बेसिकली, हम शेयर करते हैं अपने फैमिली के साथ। तो क्या कितना एक इम्पॉर्टेंट ट्रांजिशन आया है और आप देखो कि आगे फ्यूचर आने वाला भी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है इस इंडस्ट्री के लिए, जहाँ कि आप प्रिजर्व कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। You can EarnMoney as well. अगर आपने अपनी Wedding वीडियो डाली है या शॉर्ट्स डाल रहे हो, उससे आप अर्न भी कर सकते हो बेसिकली आज के टाइम में। सबसे पहले मैंने देखा था एक वीडियो वायरल हुई थी, काफ़ी काफ़ी साल पहले की बात है, the wedding filmer ने जो बनाई थी, आपने माइट भी आपने भी वो देखी होगी। तो किस तरह से वो सेंसेशनल एक वीडियो बन गई थी, मतलब हर किसी को चाहिए था कि वैसी वीडियो मुझे बना बना के दो आप। जिसकी भी Wedding होती है, कोई हर कोई सेलिब्रिटी से कम नहीं है आजकल, हर कोई चाहता है कि बहुत अच्छी वीडियो उसकी बने और बहुत ज़्यादा लाइक्स आएँ, कमेंट्स आएँ उसकी वीडियो पे। तो इस चीज़ के लिए आपको एक तो अपना एफर्ट देना पड़ेगा, एक क्लाइंट्स आपको जो भी फोटोग्राफर आप हायर कर रहे हो उससे इंट्रैक्शन करनी पड़ेगी, प्री प्लानिंग करनी पड़ेगी कि किस तरह से आपको चीज़ें चाहिए, और उसके बाद तभी जाके जो आउटपुट है आपको वो वैसा मिल पाएगा जैसा कि आप चाह रहे हो, क्रिएटिव और समथिंग डिफरेंट। एंड इसीलिए जब वो नॉर्मल से आप ये ट्रांजिशन आया क्रिएटिविटी का, तो नो डाउट जो प्राइजेज हैं वो बहुत ज़्यादा हाइक हुए हैं, बट इतने भी हाइक नहीं हुए कि अगर आप जो ट्रांजिशन देखते हो अपना इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी या जो भी चेंजेस, टेक्निकल चेंजेस आए हैं इस इंडस्ट्री में, वो ह्यूज हैं, ह्यूज ट्रांजिशन है। पहले किसी को नॉलेज भी नहीं होती थी, अभी देखो कि आप बच्चा भी अगर इंस्टाग्राम पर रील या शॉर्ट्स बना रहा है आजकल, आप Wedding Videos से किस किस तरह के शॉर्ट्स बना सकते हो, ये आइडिया आपको I think इतने सारे ऑप्शंस हैं। आप डेकोर का शॉर्ट बना सकते हो, डेकोर के ऊपर पर्टिकुलर एक शॉर्ट्स बना के डाल सकते हो, ब्राइड एंड ग्रूम के एंट्री पे आप बना सकते हो शॉर्ट्स या वीडियो बना के डाल सकते हो। इसके अलावा आप Wedding डेकोर है, ग्रूम एंड ब्राइड के सोलोज जो होते हैं उस पर बना के डाल सकते हो, ब्राइड एंट्री है, ग्रूम एंट्री है, वरमाला है, सबके आजकल शॉर्ट्स बनते हैं। बेसिकली आप वो बना के अपलोड कर सकते हो अपने, तो बहुत ही अच्छा एक ऑप्शन है Wedding videography में। और सोनी के भी काफ़ी कैमराज आ रहे हैं हैंडी, कैनन के भी काफ़ी कैमराज हैं जो कि लोग यूज़ कर रहे हैं, बहुत हैंडी हैं, स्मॉल हैं। पहले तो कितने बल्कि कैमराज आते हैं थे, अभी तो आप बहुत ईजिली उनको कॉम्पैक्ट हैं, कहीं भी ले जा सकते हो। कहीं आप घूमने जा रहे हो, हनीमून पे जा रहे हो पोस्ट Wedding, तो भी आप उनको कैरी कर सकते हो। तो wedding videography is huge thing these days. मतलब मुझे नहीं लगता कि फ़ोटो तो फोटोग्राफी बहुत मतलब अभी लिमिटेड हो चुका है चीज़ों में, लेकिन जो वीडियो का जो अंडररेटेड कर रखा था वीडियोस को, अभी तो काफ़ी बिल्कुल सम अप कर दिया, मतलब कि वो लेवल ले आए हैं वीडियो का, कि वीडियो की Importance लोगों को पता लगने लगी है। पहले इतनी नहीं पता थी। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, वी आर वर्चुअल रियलिटी भी आएगा धीरे धीरे, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक्सटेंड होनी है Wedding videography में भी और जनरली videography में भी। आप फोर के पे स्विच करेंगे लोग, और भी वर्चुअल रियलिटी पे भी स्विच करेंगे, तो मैनी मोर थिंग्स। और आजकल लोग गोप्रो कैमराज ले रहे हैं, ओस्मो का आता है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं आजकल मार्केट में जो कि आप कैप्चर कर सकते हो, और वो डिसेंट बजट में भी होती है, बहुत लैक्स के कैमरा नहीं है, वो आप खरीद सकते हो। स्पोर्ट्स वाले अगर आप पर्सन हो तो उसके लिए भी खरीद सकते हो बेसिकली। लेकिन आज का हमारा ये Podcast वो Wedding videography से रिलेटेड था, और I think मुझे यहाँ कंक्लूड करना चाहिए क्योंकि मैंने काफ़ी सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करी हैं, प्री प्लानिंग से लेके प्रोडक्शन पे क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, और फिर उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन पे, तो and then social media aspect as well, जो एक ह्यूज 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 थिंग है आज के टाइम में। इस Podcast के हम ऑलमोस्ट एंड में हैं, और हमने किस तरह से एक नॉलेज शेयर करी wedding videography, importance of wedding videography, और जो कि एक वे है अपनी memories को प्रिजर्व करने का। Wedding videography प्लस जो स्टोरी टेलिंग है वो एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहेगा हमेशा से ही videography का, क्योंकि स्टोरी टेलिंग एक नॉर्मल videography से आप स्टोरी टेलिंग में अगर आप स्विच कर रहे हैं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है स्टोरी टेलिंग, जो कि एक Very different point of view से कैप्चर होती है और शूट करते हैं। प्लस एडिटिंग में जो एक प्रोसेस होता है बेसिकली आपके इमोशंस और वो फन मोमेंट्स और वो सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए एक स्टोरी टेलिंग क्रिएट होती है। तो मुझे लगता है कि आप सब काफ़ी अवेयर हुए होंगे इस Podcast से, एक नॉर्मल वीडियो से स्टोरी टेलिंग वीडियो सिनेमाटोग्राफी पे। और मुझे लगता है कि आपको स्विच करना भी चाहिए क्योंकि फ्यूचर जनरेशन्स के लिए, अपने लिए मुझे लगता है आप काफ़ी अच्छी memories प्रिजर्व कर सकते हो और सबको करना भी चाहिए। तो इस Podcast को हम यहीं ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट Podcast हम किस टॉपिक पे करें do share in comments and till then thank you very much for watching this podcast on importance of wedding videography. We'll meet you soon. Thank you so much for watching this podcast.